Hello everyone, welcome to Engineers Adda guys. I hope you all are good. Myself Rajat Singh और आप सभी का engineers adda के इस प्लेटफॉर्म पे स्वागत है। फटाफट एक बार सभी लोग आ जाएं, उसके बाद आज के सेशन की शुरुआत करते हैं, राइट। और एक बार कंफर्म जरूर कर देंगे गाइस सभी लोग की वॉइस सभी को क्लियर आ रही है कि नहीं। एक बार गाइस फटाफट कंफर्म करिए, फिर सेशन को आगे बढ़ाते हैं। Good evening, good evening, good evening to all of you. Good evening, good evening. तो गाइज आज हम लोग आज के सेशन में क्वेश्चंस करने वाले हैं। आप सभी को बताया था मैंने, और जैसा कि थंबनेल पे आपने देखा होगा कुछ क्वेश्चंस होंगे जो JKSSB JE examination में आए हुए क्वेश्चंस होंगे, सिविल इंजीनियरिंग के होंगे, जो कि बाकी के बच्चों के लिए भी हेल्पफुल होगा बहुत ही ज़्यादा। जितने भी एस्पिरेंट हैं जो जम्मू एंड कश्मीर के एग्जामिनेशन को देने वाले हैं, अभी रिसेंट जो एग्जामिनेशन वाला होने वाला है जो पिछले साल वाला था, उसके लिए भी बहुत सारे बच्चे जा रहे होंगे, और बहुत सारे एस्पिरेंट ऐसे भी होंगे जो नेक्स्ट जो इस बार वैकेंसीज आई हैं उस एग्जामिनेशन के लिए प्रिपरेशन कर रहे होंगे। अब हमें समझना ये है कि इस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन को क्रैक करने के लिए क्या स्ट्रेटजी रहनी चाहिए हमारी, किस तरीके से हम पढ़ें, क्योंकि देखो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो सिलेबस में डायरेक्टली लिखी होती हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो सिलेबस में नहीं मेंशन होती हैं। जैसे बहुत सारे बच्चों का ये कहना होता है कि सर JKSSB JE में बिल्डिंग मटेरियल तो आता ही नहीं है, राइट। अब आप मान सकते हो कि बिल्डिंग मटेरियल नहीं आ रहा है, बिल्डिंग मटेरियल बाकी के JE के एग्जामिनेशन की तरह नहीं आ रहा है, सिलेबस में मेंशन नहीं है। लेकिन अगर आप पेपर के क्वेश्चंस को देखोगे ना तो उसमें आपको क्लियरली दिखाई देगा कि सीमेंट के क्वेश्चंस बहुत सारे आए हुए हैं, कंक्रीट के क्वेश्चंस बहुत सारे आए हुए हैं, है ना। सीमेंट कंक्रीट, अब ऑब्वियस सी बात है कंक्रीट टेक्नोलॉजी तो आरसीसी का पोर्शन है, लेकिन सीमेंट कंक्रीट, सीमेंट के कंस्टिट्यूएंट्स पूछ रहा है, पोर्टलैंड सीमेंट में सिलिका कितना होता है, लाइम कितना होता है। अगर इस तरीके से क्वेश्चंस पूछ रहे हैं तो इसका मतलब कि बिल्डिंग मटेरियल के ही क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, सर जी मैकेनिकल स्टार्ट कहाँ से करना है? मैकेनिकल के लिए भी क्लासेस चलती हैं बेटा, मैकेनिकल के लिए भी यूट्यूब पे क्लासेस चलती हैं, पेड में भी क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं। जिनको भी सब्सक्रिप्शन वगैरह लेना होगा जेकेएसएसबी का, स्टार्ट करते हैं क्लासेस। और बता देता हूँ जो भी बैचेस ज्वाइन करना है, देखो बैच स्टार्ट हो चुके हैं, अभी रिसेंट बैचेस हैं, न्यू बैच है एक बिल्कुल, तो जिनको भी बैचेस में जिन्होंने इनरोल नहीं करा होगा इनरोल कर सकते हो। और मिनिमम प्राइस में, लोएस्ट प्राइस में किसी भी स्टूडेंट को चाहिए होगा तो यहाँ पे एक डिस्काउंट कूपन कोड लिख रहा हूँ, इसको यूज़ कर लेना, Y two nine three, this is my code. और इसके साथ मेरे साथ जुड़ भी जाएंगे आप लोग और साथ साथ में बैच का एक्सेस मिलेगा मिनिमम प्राइस में। कैसे ज्वाइन करना है, अड्डा 24/7 का एप्लीकेशन डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से डाउनलोड करिए अपने फ़ोन में। और एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद गेट एंड इंजीनियरिंग सेक्शन में जाइए, वहाँ पे आपको JKSSB JE civil selection batch दिखाई देगा।
सिविल वालों के लिए और मैकेनिकल के लिए अलग है। पेमेंट से पहले डिस्काउंट कूपन कोड अप्लाई कीजिए और आपको ऑटोमेटिकली सारी की सारी चीज़ें मिल जाएंगी। चलिए तो गाइस स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को, और सेशन बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। जैसा कि मैंने बताया आपको, यहाँ पे लिखा भी हुआ था कि most expected and previous year के क्वेश्चन, जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो जनरली हम लोग देखते हैं ना, उसको समझेंगे पैटर्न को। आगे भी एग्जामिनेशन होने वाला है और ये 21 वाला जो एग्जाम हुआ था उसके बिहाफ पे कुछ क्वेश्चंस करने वाले हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, फटाफट जवाब देने की कोशिश करिए। बिल्कुल आकिब, वही मैं बता रहा था आपको, इंग्रेडिएंट से पूछता है और इंग्रेडिएंट आपको ऑब्वियस सी बात है कि आरसीसी में तो है नहीं इंग्रेडिएंट पढ़ना, वो तो बिल्डिंग मटेरियल का ही है, है ना। तो इंग्रेडिएंट से पूछा गया, इसका ये मतलब नहीं कि छोड़ सकते हो, पूरा का पूरा छोड़ के चले जाओ, पढ़ना पड़ेगा आपको। चलिए पहला प्रश्न बहुत ही सिंपल सा है, प्रश्न ये आया हुआ क्वेश्चन एग्जामिनेशन में है और बहुत सारे बच्चे मुझे लगता है कि इसका जवाब भी दे पाएंगे बहुत आसानी से, है ना। देखो 1934 बिल्कुल सही, बहुत सारे बच्चे डी ऑप्शन बता रहे हैं, बिल्कुल सही है आपका आंसर। आईआरसी का गठन किया गया था 1934 में और इसी के रिकमेंडेशन, अब बताओ आईआरसी के बाद कौन-कौन से इंस्टीट्यूशन फॉर्म किए गए हैं। सीआरआरआई का डेट आपको याद रखना है, सीआरआरआई, ठीक है, सेंट्रल रोड रिसर्च इंस्टीट्यूट कब फॉर्म हुआ, मोटर व्हीकल एक्ट कब आया, राइट, आईआरसी ठीक याद कर लिया, जयकार कमेटी कब फॉर्म हुई, इन सबके डेट याद रख लेना, क्योंकि देखो हाईवे इंजीनियरिंग से ना और रेलवे से ज़्यादातर डेट्स वगैरह पूछे जा रहे हैं। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस अगर आप देखोगे तो रेलवे में आपको ये पूछेगा कि पहली ट्रेन कब चलाई गई, पैसेंजर ट्रेन, पहली ट्रेन इंडिया से पाकिस्तान कब चलाई गई, इस तरीके के क्वेश्चंस भी देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट डेट्स आपको याद रखने हैं, राइट। यहाँ पे आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, कौन सा, D option is absolutely correct. जिन बच्चों ने यहाँ पे डी ऑप्शन बोला था बिल्कुल सही है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं गाइज। अगला प्रश्न देखिए, और हाँ सॉइल मैकेनिक्स के जो क्वेश्चंस आएंगे न्यूमेरिकल वो बहुत ही आसान होंगे। देखो मैं बहुत सारे एग्जामिनेशन के लिए प्रिपरेशन कराता हूँ स्टूडेंट्स को, पहला ऐसा एग्जामिनेशन ये मेरे को लगता है ना जेकेएसएसबी, चाहे पिछले बार भी मैंने पढ़ाया था बहुत सारे बच्चों को, तो जेकेएसएसबी का एग्जाम का पैटर्न और एग्जाम के क्वेश्चंस देख के ये लगता है कि पेपर सच में बैलेंस कोई बनाता है तो जेकेएसएसबी बनाता है। बैलेंस पेपर बोले तो जैसे कि सेगमेंट वाइज डिवाइड कर दिया कितने नंबर का ये आएगा, इतने नंबर का, और उस तरीके से पेपर बनाया जा रहा है। कुछ क्वेश्चंस ऐसे आएंगे, कुछ क्वेश्चंस नो डाउट ऐसे आएंगे कि आपको लगेगा कि बिल्कुल क्या पूछ लिया सर, ये आईएस कोड पूछ लिया, इसके बारे में तो पढ़ा नहीं था, छोड़ दो, है ना। कुछ छोड़ने वाले क्वेश्चंस आते हैं, रैंडमली आ जाएंगे कुछ क्वेश्चंस, लेकिन उससे घबराना नहीं है।
अभय त्रिपाठी पूछ रहे हैं आरआरबी की प्रिपरेशन यूट्यूब से नहीं हो पाएगी। हो सकती है, आप प्रैक्टिस करिए, क्वेश्चंस के प्रैक्टिस कीजिए, बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस कराएं उसको प्रैक्टिस कीजिए। पढ़ने के लिए आप लोग ज्वाइन कर सकते हो पेड क्लासेस भी। यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, a core cutter having a volume of thousand centimetre cube weighing thousand gram is used to determine the in situ density of the embankment. किसी भी एम्बैंकमेंट की फील्ड पे डेंसिटी डिटरमाइन करने के लिए कोर कटर का यूज किया जा रहा है, right. The weight of the core cutter full of soil is 2850 gram, 2850 ग्राम उसका टोटल वेट है। मतलब जो कोर कटर से हम लोग सॉइल को कट करके निकाल रहे हैं उसमें सॉइल भरी हुई होगी, इस पूरे का वेट कितना है 2850 ग्राम, ठीक है। इसके अंदर की सॉइल का वेट कैसे निकलेगा, जो सॉइल होगी उसका वेट कैसे निकलेगा, कोर कटर का वेट कितना है, जो बॉडी है इसकी कोर कटर की, इसका वेट है 1000 ग्राम, ये आपको दिया हुआ है, घटा दो 2850 माइनस थाउजेंड ग्राम कर देंगे, कितना आ जाएगा 1850 gram is the weight of soil. Soil का वेट हो जाएगा 1850 और volume is given, volume internal volume ही देता है जिसमें सॉइल भरी हुई है। ये वॉल्यूम आपको दिया हुआ है सेंटीमीटर क्यूब में, तो वेट अपॉन वॉल्यूम करना है, सीधी सी बात है, ग्राम पर सीसी में आंसर आ जाएगा। 1850 divided by volume 1000, answer is what, 1.85 gram per cc. कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? A option is absolutely correct. दोनों ही ले सकते हो विशाल। सिविल इंजीनियरिंग महापैक में पहले से ही रिकॉर्डेड क्लासेस आपको मिल जाएंगे, हर सब्जेक्ट के रिकॉर्डेड देख सकते हो। जेकेएसएसबी केवल डेडिकेटेड होगा जेकेएसएसबी के लिए। सब शेड्यूल वगैरह सब कुछ पड़ा हुआ है बेटा, शेड्यूल हर बैचेस का पड़ा हुआ है। अगर किसी को भी जल्दी कंप्लीट करना है कोई भी कोर्स, उसके लिए महापैक है, उसमें रिकॉर्डेड क्लासेस देख के आप जब मन करे तब कर सकते हो। हर एक सब्जेक्ट की रिकॉर्डेड क्लासेस अवेलेबल होती है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न, नेक्स्ट क्वेश्चन, फटाफट पढ़िए और बताइए। Identify the correct order of engineering survey for highway alignment. ये क्वेश्चन जो है कोई ऐसा एग्जाम नहीं होगा जिसमें ये पूछा नहीं गया होगा, हर एक एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन पूछा गया है। जल्दी से बता दें आप लोग इसका आंसर क्या होगा। Identify the correct order of engineering survey for highway alignment, फटाफट बताइए। और यार सेशन को लाइक भी करना है जितने भी लोग हैं यहाँ पे। पहले सबसे पहले क्या करते हैं, मैप स्टडी, बिल्कुल करेक्ट लिखा हुआ है मैप स्टडी। कहीं हम सर्वे करने जाते हैं तो मैप स्टडी ओवरऑल एरिया के बारे में पता लगाते हैं मैप स्टडी के द्वारा। रिकॉनिजेंस, रिकॉनिजेंस सर्वे, अनड्यूलेशन कितना है, पॉसिबिलिटी कितनी है, ठीक है, वो सारी चीज़ें फाइंड करते हैं। और फिर प्रिलिमिनरी सर्वे जिसमें हम लोग ग्राउंड पे जाके मेजरमेंट्स वगैरह लेते हैं, और final location and detail survey जब हम लोग प्लॉटिंग करते हैं मेजरमेंट के बाद, ठीक है। तो ए ऑप्शन तो बिल्कुल करेक्ट ऑर्डर में ही लिखा हुआ है, map study, reconnaissance, primary, primary लिखा, प्रिलिमिनरी लिखा है <laughs> सॉरी, अगर यहाँ पे प्राइमरी लिखा रहता ना प्राइमरी, तो प्रिलिमिनरी के बाद आता है प्राइमरी। अगर प्राइमरी वर्ड आ जाता है इसमें प्राइमरी सर्वे, तो प्रिलिमिनरी के बाद आता है प्राइमरी, ठीक है। यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, A option is absolutely correct, ठीक है। किसकी बात कर रहे हैं विशाल, कौन से एग्जामिनेशन की बात कर रहे हो? इसीलिए बोल रहा हूँ ना कि आपको अगर महापैक लोगे तो उसमें लाइव क्लासेस तो मिलेंगी ही मिलेंगी, और बाकी जो आपकी रेगुलर क्लासेस हैं, फाउंडेशन बैच है, वो सब मिलता रहेगा, ठीक है। तो उसको लेके आप अपना कंप्लीट कर सकते हो विद इन टाइम, जो भी आपको लग रहा है कि जल्दी कर, ख़त्म करना है तो। In laboratory the density of the soil is checked by, अभी तो कोई फिलहाल डेट तो आई नहीं है इस एग्जामिनेशन की। In the laboratory the density of the soil is checked by, density, soil की डेंसिटी को कैसे लैब में चेक किया जाता है, डेंसिटी को लैब में, ठीक है, जल्दी से बताइए। हाँ तो जेकेएसएसबी के लिए जा सकते हो महापैक से, महापैक में आप जा सकते हैं डेफिनेटली। फटाफट बताइए गाइज इसको। ली चटेलियर एपरेटस होगा क्या? आपको देखते ही कि पता चल जाएगा सर ली चटेलियर और कैसा ग्रैंडे तो हंड्रेड परसेंट नहीं होंगे, पता ही है आपको किस चीज़ के लिए मेजर किया जाता है कैसा ग्रैंडे। लिक्विड लिमिट की तो बात की नहीं जा रही है यहाँ पे, डायरेक्ट शियर, शियर स्ट्रेंथ की भी बात नहीं की जा रही है, ठीक है। यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पे इस प्रश्न में, यहाँ पे केवल और केवल किसकी बात की जा रही है, हम लोग सॉइल की डेंसिटी की। तो density Proctor compaction test, obvious सी बात है कॉम्पैक्शन से हमें डेंसिटी का अनुमान लगता है। प्रॉक्टर कॉम्पैक्शन टेस्ट बिल्कुल करेक्ट है, जितने बच्चों ने यहाँ पे कॉम्पैक्शन टेस्ट बोल रहे हैं बहुत सही है। यहाँ पे मॉडिफाइड प्रॉक्टर, मॉडिफाइड लिखा हुआ है, यहाँ पे मॉडिफाइड नहीं भी होता तो भी आपका आंसर यही हो जाता, प्रॉक्टर कॉम्पैक्शन। अगला नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे सभी लोग। लक्ष्मण बताया था रिकॉनिजेंस में हम लोग क्या करते हैं कि जब भी हम लोग किसी भी फील्ड पे जाके मेजरमेंट लेना होता है तो वहाँ पे सर्वे के लिए लोकेशन और एक तरह से बोल सकते हो कि रफली हम आइडिया लगा लेते हैं कि पॉसिबिलिटी कितनी है, ठीक है, अनड्यूलेशन वगैरह सबके बारे में। बिल्कुल महापैक में सब कुछ इंक्लूड होता है, सीपीएम एस्टिमेशन सब कुछ।
वो तो इसमें भी इंक्लूड होगा, JKSSB JE में भी इंक्लूड हो जाएगा, ठीक है। The maximum shear stress at a neutral axis for the rectangular section is given by. Rectangular section के लिए आपसे पूछ रहा है कि मैक्सिमम shear स्ट्रेस। अब देखो यार, यहाँ पे ना ये क्वेश्चन कई बार लोगों को कंफ्यूज कर देता है कि सर ये कहाँ से आया है क्वेश्चन, मतलब इसको आरसीसी में यूज करेंगे या फिर सोम में पूछेंगे या फिर हम लोग बेसिकली पीसीसी के लिए यूज करेंगे। तो कोई सा भी आपको सेक्शन हो, पीसीसी के लिए तो हमने पढ़ा भी है, आरसीसी के लिए भी पढ़ा है ग्राफ। अब इसका जो शियर स्ट्रेंथ पीसीसी सेक्शन है, रेक्टेंगुलर सेक्शन लिखा हुआ है, कहीं कुछ बाकी तो लिखा नहीं है, रेक्टेंगुलर सेक्शन है, उसका ग्राफ कैसा आता था, पैराबोलिक आता था, जिसकी सेंटर पे वैल्यू कितनी आती है, tau max is equal to 1.5 times of the tau average, यही वैल्यू आती है। और यही पूछा हुआ है यहाँ पे, डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, D option is absolutely correct, right. यहाँ पे डी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न देखिए और बताइए फटाफट क्या होगा आंसर। इसमें कंफ्यूजन होता है स्टूडेंट्स को, बताइए सोच समझ के क्या होगा आंसर यहाँ पे, हालांकि होना नहीं चाहिए, फटाफट बताइए guys. The distance of an object from survey line is called. किसी ऑब्जेक्ट की दूरी सर्वे लाइन से, कोई भी सर्वे लाइन हो, चाहे मेन लाइन हो या फिर टाई लाइन हो हमारे पास, है ना, किसी भी ऑब्जेक्ट की अगर दूरी को हम लोग इसमें दर्शा रहे हैं, इंडिकेट कर रहे हैं। लेट अस सपोज यहाँ पे एक हाउस है, उस हाउस की डिस्टेंस को हम लोग यहाँ से डिनोट कर रहे हैं। अब ये परपेंडिकुलर होगा तो ये परपेंडिकुलर ऑफसेट या ऑफसेट बोला जाता है, या फिर ये डिस्टेंस अगर इंक्लाइंड डिस्टेंस मेजर की जाएगी तो इसको ऑब्लिक ऑफसेट में बोला जाएगा। इसको क्या बोला जाएगा, ऑब्लिक ऑफसेट। लेकिन ये दूरी जो होती है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको, इस दूरी को हम लोग ऑफसेट ही बोलते हैं, ऑफसेट डिस्टेंस ही तो बोला जाता है, आपने पढ़ा होगा। बिल्कुल करेक्ट है, B option is absolutely correct. यहाँ पे बी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट करेक्ट हो जाएगा। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फटाफट और बताइए क्या होगा आंसर। अगला प्रश्न आपके सामने है, in flow irrigation the irrigation water flows to land by. अब फ्लो इरिगेशन में बोल रहा है कि फ्लो इरिगेशन में जो पानी होता है इरिगेशन का, वो कैसे फ्लो करता है, किस चीज की मदद से, बाय मैकेनिकल मींस यानी कि मोटर या पंप के द्वारा, पहला ऑप्शन।
सिंकिंग वेल्स, वेल्स के द्वारा पानी उसमें प्रोवाइड कराया जाता है, या ग्रेविटी के द्वारा पानी बहता हुआ जाता है, या पंपिंग डायरेक्टली लिख दिया। मैकेनिकल मींस पंपिंग लिखा है, समझ में आ रहा होगा कि यहाँ तो ये ऑप्शन होगा ही नहीं सर। और वैसे भी फ्लो इरिगेशन जो होता है वो under the action of gravity होता है। फ्लो और लिफ्ट दो आपने पढ़ा होगा, फ्लो और लिफ्ट। लिफ्ट में क्या करते हैं, पंप की मदद से पानी को खींचते हैं और प्रोवाइड कराते हैं, and flow is the under the gravity, under the action of gravity. बिल्कुल ग्रेविटी एक्शन 100% करेक्ट है, सी ऑप्शन। अगला प्रश्न, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। हाँ, लिफ्ट में वेल, बिल्कुल राहुल बिल्कुल करेक्ट। अच्छा, इरिगेशन से भी क्वेश्चंस आ रहे हैं। इरिगेशन में ऑब्वियस सी बात है कि आना ही है, टॉपिक मेंशन है, लेकिन इरिगेशन के साथ साथ हाइड्रोलॉजी मेंशन नहीं है, लेकिन हाइड्रोलॉजी से भी प्रेसिपिटेशन के टाइप वगैरह के क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में देखने को मिलते हैं JKSSB JE में। इन छोटी छोटी बातों पे ना थोड़ा सा गौर कीजिएगा। फास्ट तो इमरान करा दूं मैं, कोई मतलब नहीं है अभी फास्ट फास्ट जल्दी जल्दी कराने कोई मतलब नहीं। बहुत सारे बच्चे हैं ना जिनको ये जो अभी वैकेंसीज आई हैं, जो कि बहुत अच्छी खासी वैकेंसीज हैं, उस एग्जामिनेशन को देना है, ठीक है। तो उन एग्जामिनेशन को टारगेट करते हुए मैं लेके चल रहा हूँ, हर चीज़ से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि कहाँ पे किस चीज़ को फोकस करें पढ़ने के दौरान। क्वेश्चंस कर लो, हज़ार क्वेश्चन, उससे कुछ होना नहीं है, ठीक है। What should be the span to depth ratio of a simply supported beam to limit the vertical deflection? Vertical deflection को लिमिट करने के लिए या कंट्रोल करने के लिए हमारे पास स्पैन टू डेप्थ का रेशियो, स्पैन टू डेप्थ का रेशियो क्या होता है? हाँ, जिनका परसों एग्जाम है गाइज, देखो वो बच्चे तो देखो यार अपने क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करो, जितने भी क्वेश्चंस आपने अभी तक पढ़े हैं, कॉन्सेप्ट पढ़ा है उसको प्रैक्टिस कीजिए, है ना। जिनका अभी अपकमिंग एग्जाम है उनके लिए सेशन नहीं है, ऑब्वियस सी बात है। ये तो अभी उन बच्चों के लिए है जिनको एग्जाम पैटर्न समझना है, जो अभी प्रिपरेशन में एंटर कर रहे हैं, जिनको अच्छे से नेक्स्ट जो अभी एग्जामिनेशन होने वाले हैं उसको क्लियर करना है, उनके लिए है। देख सकते हो इस सेशन को कि अपनी देख सकते हो कितने क्वेश्चंस आप कर पा रहे हैं। यहाँ पे क्या होगा आंसर जल्दी से बता दो। सिंपली सपोर्टेड लिखा हुआ है, सिंपली सपोर्टेड के लिए कितना होता है 20, लेकिन ये कब तक, up to the span of 10 metre. और आपको पता है इस 20 में चार फैक्टर का मल्टीप्लाई होता है, K one, K two, K three and K four का, राइट। जिसमें के वन जो है अगर स्पैन की लेंथ 20 मीटर 10 मीटर से कम हो तो 1 ले लेते हैं, और 10 मीटर से ज़्यादा हो तो 10 अपॉन स्पैन इसकी वैल्यू होती है, 10 upon span. K two tensile steel पे डिपेंड करता है, के थ्री कंप्रेसिव स्टील पे डिपेंड करता है, और ये फ्लेंज टू वेब की विड्थ पे डिपेंड करता है के फोर। ये सारे के सारे फैक्टर्स के बारे में भी आपको पता होना चाहिए, इससे क्वेश्चन बन सकते हैं एग्जामिनेशन में। यहाँ पे आपका ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
अगला, shear span, shear span, shear span is called the zone where. अब देखो कौन से जोन में स्पैन को हम लोग शियर स्पैन बोलते हैं, किस पर्टिकुलर जोन में स्पैन जो होगी उसको हम लोग शियर स्पैन बोलने लगते हैं, उसका एक क्राइटेरिया है वो पूछ रहा है यहाँ पे, जल्दी से बता दीजिए फटाफट आप लोग जितने भी बच्चे यहाँ पे हैं अभी देख रहे हैं, जल्दी से जल्दी बता दीजिए। किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए इस प्रश्न में। यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे ए ऑप्शन बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि सर शियर स्पैन उसी स्पैन को बोला जाता है जहाँ पे शियर फोर्स क्या होता है, कांस्टेंट होता है, नॉट जीरो। जीरो भी कांस्टेंट है, शियर, शियर फोर्स अगर जीरो हो जाए थ्रू आउट तो वो भी कांस्टेंट है, लेकिन उसका एक सब टाइप है। मोस्ट एक्यूरेट आंसर कौन सा हो जाएगा, A option. A option is absolutely correct, A option correct हो जाएगा। इसमें बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं, हालांकि आप लोग नहीं हो रहे हो, बहुत अच्छी बात है। विशाल, एक्सपेक्टेशन तो ये है कि अभी जो रिसेंट एग्जामिनेशन हो रहा है ना, इसके बाद कम से कम छः महीने का समय आपको मिलेगा, सिक्स मंथ का टाइम मिलेगा आपको जेकेएसएसबी के लिए एग्जाम के लिए। तो कोई भी स्टूडेंट, और वैकेंसीज आठ सौ पचपन जो कि एक डिसेंट वैकेंसी है, मन लगा के पढ़ दोगे ना तो ऐसी, मतलब ऐसा कोई स्टूडेंट नहीं होगा जो जिसने मेहनत करी होगी और उसका सिलेक्शन नहीं होगा इस एग्जामिनेशन में। इतने कम सीटें थी तब भी एग्जामिनेशन क्लियर किया बच्चों ने पिछली बार जो हुए थे। रिजिड मॉड्यूल कैनाल, यहाँ पे बताइए फटाफट, rigid module canal, rigid module canal. अब देखो modular canal, rigid module, semi modular canal, उन सब के बारे में मैंने इरिगेशन में अगर आपने सब्जेक्ट मेरे से पढ़ा हो तो लिखवाया है बहुत क्लियरली कि डिस्चार्ज जो है वो किस पे किस पे डिपेंड करता है। रिजिड मॉड्यूल कैनाल नाम ही क्यों पड़ा इसका, क्योंकि यहाँ पे डिस्चार्ज इंडिपेंडेंट हो जाता है, कांस्टेंट हो जाता है, ना तो वाटर कोर्स के लेवल पे ना ही डिस्ट्रीब्यूटरी के लेवल पे, किसी के वाटर लेवल पे डिपेंड नहीं करता है। यहाँ पे डिस्चार्ज कांस्टेंट हो जाता है पूरी तरीके से। तो यहाँ पे maintain constant discharge, C option is absolutely correct, C option बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यहाँ पे डिस्चार्ज इज कांस्टेंट। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, फटाफट बताइए। Next question guys, dash is caused by the natural rising of warmer lighter air in the colder denser surrounding. देखो अब ऐसे क्वेश्चन जो है ना ये इरिगेशन के नहीं है, ये हाइड्रोलॉजी के क्वेश्चन हैं, लेकिन हाइड्रोलॉजी स्पेसिफिकली नहीं लिखा है सिलेबस में कि मतलब अलग से सेक्शन बना के, लेकिन हाइड्रोलॉजी के कुछ क्वेश्चंस जैसे प्रेसिपिटेशन टाइप, इन सबसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं इस एग्जामिनेशन में। जल्दी से बता दें इसका आंसर।
क्या ये कन्वेक्टिव होगा? फ्रंटल नहीं, नॉट फ्रंटल। राहुल यहाँ पे देखो, जब भी गर्म हवाएं ऊपर उठती हैं और जाके ठंडी हवाओं से मिलके डेंसर सराउंडिंग में मिलके वहां पे जाके वो प्रेसिपिटेशन कराती हैं, उस पर्टिकुलर फिनोमिना को, इस प्रेसिपिटेशन के टाइप को कन्वेक्टिव, कन्वेक्टिव प्रेसिपिटेशन बोलते हैं। D option is absolutely correct, convective precipitation बोला जाता है। ठीक है, ट्रिक, ट्रिक कैसे याद करना है, देखो एक, एक तरह से एक ट्रिक इसका कन्वेक्टिव का बता देता हूँ। कन्वेक्शन आपने पढ़ा होगा ना हीट में, जो आग के ऊपर हाथ रखते हैं तो ज़्यादा गर्मी दिखाई देती है ना, साइड में थोड़ी सी कम, ऊपर सबसे ज़्यादा, क्योंकि हीट जो है मूव कर रही है ऊपर साइड में, राइट। इसी तरीके से ऐसे समझ लो कि वार्मर एयर, कन्वेक्शन से ही कन्वेक्टिव ऐसे याद कर लेना बस इस तरीके से कि वार्मर एयर जब लाइटर, लाइट हो जाती है, हल्की हो जाती है गर्म हवाएं और ऊपर जाती हैं तो जाके ठंडी हवाओं से मिलकर प्रेसिपिटेशन कराती हैं। इस तरीके से याद कर सकते हो, टेम्परेचर डिफरेंस होता है। ठीक है, अगला, in surveying the work from working from whole to part leads to. अब इतना आसान क्वेश्चन, अब इससे आसान क्वेश्चन कभी देखने को मिलेगा क्या? विशाल महाबैक बिल्कुल स्टार्ट कर दीजिए, अब भी कुछ आइडिया नहीं है रिस्पेक्ट किंग उसका। ठीक है, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब होल टू पार्ट हम क्यों करते हैं? पार्ट टू होल कोई प्रिंसिपल होता ही नहीं। Whole to part and to find the location of a point with respect to two given points, दो प्रिंसिपल हैं हमारे। ठीक है, एक तो working from whole to part, पूरे एरिया को हम लोग क्या करते हैं, सेगमेंट वाइज डिवाइड कर देते हैं छोटे छोटे पार्ट्स में, और उसके बाद उन पार्ट्स को अलग से सर्वे करते हैं ताकि हमारी जो एरर हो वो लोकलाइज्ड हो जाए, एरर जो है हर पार्ट में डिवाइड हो जाए और रिफ्लेक्ट ना हो दूसरे एरिया में, जिससे कि एरर, ओवरऑल एरर जो होगी मिनिमाइज हो जाएगी। तो to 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 minimize the to minimize the error बिल्कुल करेक्ट है, ये ऑप्शन इज एब्सोल्युटली करेक्ट। ठीक है, ये ऑप्शन इज एब्सोल्युटली करेक्ट। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ पे अक्सर करके पूछा जाता है यहाँ से। Length of national highway as per the third 20 year road plan, Lucknow road plan के according length of national highway जल्दी से बता दो क्या होगा यहाँ पे। एनएच की लंबाई पूछा है यहाँ पे। इस प्रश्न का जवाब सभी लोगों को देना है गाइज, जितने भी लोग यहाँ पे देख रहे हैं वीडियो को सबको बताना है। इनफैक्ट जो बाकी के एडिशनल इन्फॉर्मेशन है वो भी आप लोग शेयर कर सकते हैं। एनएच का पूछा है, बाकी के बारे में भी बता सकते हैं।
इसमें तो केवल एनएच पूछा है, नेशनल हाईवे का पूछा है, length of NH, area upon what, area upon area in kilometre square, area को किलोमीटर स्क्वायर में लेते हैं और अपॉन 50 कर देते हैं। यहाँ पे किलोमीटर स्क्वायर एरिया में 50 का डिवाइड कर देते हैं तो ये एनएच का मिल जाता है। अगर आपसे एसएच का पूछा जाए बेटा तो फॉर एसएच स्टेट हाईवे के लिए पूछा जाए तो कितना होगा, और ये लेंथ जो आती है वो किलोमीटर में ही आती है। एसएच का पूछा जाए तो क्या होगा, area upon area in kilometre square upon 25। और गाइज यहीं पे एसएच का जब पूछा जाएगा ना तो एसएच का एक और फॉर्मूला था, याद करो क्या था एसएच का एक और फॉर्मूला आपको याद है, कितने लोगों को याद है, 62.5 वाला, 62.5 इंटू नंबर ऑफ टाउन्स। ये क्वेश्चन अगर इस पे क्वेश्चन आता है कई बच्चे गलत कर जाते हैं। Number of towns with population more than 5000, ठीक है, number of towns with population more than 5000 minus, इसमें से माइनस क्या घटाते हैं हम लोग, वही ऊपर वाले फॉर्मूले से जो निकाला है एनएच वाला, एनएच वाली लेंथ, एरिया अपॉन 50, इसको माइनस कर देते हैं। तो इन दोनों फॉर्मूले में से जो निकल के आता है उनमें से लार्जर वैल्यू या बिगर वैल्यू हम लोग लेते हैं, कंसिडर करते हैं। यानी कि इसको लेंथ ऑफ एनएच है, ये एनएच की लेंथ को माइनस कर दिया हमने। अब इन दोनों से निकालेंगे, जो भी लार्जर वैल्यू मिलती है उसको लेते हैं एसएच के लिए, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक, किसी को कोई दिक्कत? एमडीआर मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड के लिए अगर पूछा जाए बेटा तो एमडीआर के लिए क्या हो जाएगा, शॉर्ट वाला तो याद रखे ही हो गया एटलीस्ट 12.5 वाला, जैसे 50 25 12.5 आधा और कर दो, एरिया किलोमीटर स्क्वायर में डिवाइडेड बाई 12.5। और दूसरा वाला फॉर्मूला जो है वो वैसा ही है, बस 19 इंटू नंबर ऑफ टाउन है, उसमें से माइनस नहीं करना है, ठीक है। 90 into number of town, number of towns, ठीक है, इस तरीके से निकाल लेते हैं हम लोग। नोट कर लीजिएगा, नंबर ऑफ टाउन वही होंगे जिनकी पॉपुलेशन 5000 से अधिक होगी। तो यहाँ पे आंसर तो आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे सीधा सीधा यही पूछ लिया गया था। कई बार आपको ना इसकी लंबाई आपको पूछ लेता है एग्जामिनेशन में, कई बार आपको क्या होता है कि एरिया दे देगा टोटल और लेंथ की वैल्यू आपसे पूछ ली जाती है, तो उसके लिए भी प्रिपेयर रहना कि वैसे क्वेश्चन भी एग्जामिनेशन में आ सकते हैं, ठीक है, वैसे क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ पे तो आपका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा और इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर दे रहा हूँ क्योंकि हाईवे में यहाँ से इस पर एक अलग से मैंने वीडियो भी करी है जिसमें पूरे के पूरे हमने फॉर्मूले को डिस्कस किया है और पूरा का पूरा जो रोड प्लान इन इंडिया था उसको डिस्कस करा है, उसको देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न देखो।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए गाइज, नहीं टाउन की पॉपुलेशन कई बार नहीं भी दी होती है तो भी आपको अप्लाई करना होता है लक्ष्मण, बिल्कुल काउंट करोगे, उसको काउंट करोगे। और टाउन की पॉपुलेशन ऐसे दिया नहीं रहता है कई बार, तो भी फॉर्मूला तो अप्लाई करके देखोगे दोनों से जो ज़्यादा आ रहा है। यहाँ पे देखिए, the water utilise by the plant is available in the soil mainly in the form of. Plant जो पौधे जो पानी को खींचते हैं ना, वो पानी मेनली कहाँ से मिलता है? कैपिलरी वाटर, कई बार बताया मैंने, कैपिलरी वाटर। हाइग्रोस्कोपिक वाटर को खींच नहीं पाते हैं। ग्रेविटी वाटर जो पानी ड्रेन होने के बाद जो रुक रहा है उसको बोलते हैं, ठीक है। केमिकल वाटर नाम की कोई चीज़ होती नहीं है, ठीक है, सॉइल मॉइस्चर में। तो capillary water B option is absolutely correct, यहाँ पे बी ऑप्शन आपका हंड्रेड परसेंट करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे और बताएंगे क्या होगा आंसर। क्या पूछा है, what is the what is the minimum area of distribution bar required for the slab where steel of grade F E four one five is use. अब स्टील का ग्रेड एफ ई पाँच सौ चार सौ पंद्रह यूज हो रहा है, यानी कि H Y S D bar use हो रही है। डिस्ट्रीब्यूशन बार के लिए रिक्वायरमेंट पूछ रहा है कि कितनी रिक्वायरमेंट होगी मिनिमम एरिया की, ठीक है, मिनिमम एरिया की। तो आपको पता है कि जो मेन रेनफोर्समेंट होते हैं उसके परपेंडिकुलर हम लोग क्या देते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन रेनफोर्समेंट देते हैं। ये मेन है तो मान लो इसके परपेंडिकुलर हमने ये वाले बार्स जो दिए हैं ये डिस्ट्रीब्यूशन बार्स हैं, these are the distribution reinforcement. अब डिस्ट्रीब्यूशन बार्स जो देते हैं गाइज, इसमें दो क्राइटेरिया है, माइल्ड स्टील वाला, माइल्ड स्टील यानी कि एफ ई टू फिफ्टी और H Y S D bar, ठीक है। माइल्ड स्टील रहेगा तो कितना देते हैं, point one five percent of gross area, और H Y S D bar रहेगा तो point one two percent of gross area distribution. Slab के लिए पूछा है इसलिए लिखवा रहा हूँ, ये स्लैब के लिए यहाँ पे पूछा है, ठीक है। हाँ, पेडेस्टल के लिए भी पॉइंट वन फाइव परसेंट ही होता है मिनिमम, बिल्कुल करेक्ट। यहाँ पे आपका ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ये ऑप्शन इज एब्सोल्युटली करेक्ट, ठीक है।
अगले प्रश्न पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखो यही क्वेश्चंस की बात कर रहा था, यहाँ पे जिस टाइप के क्वेश्चन यहाँ दिखाई दे रहे हैं आपको, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को देखो और इस टाइप के क्वेश्चंस जो हैं एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में, भले ही बिल्डिंग मटेरियल आपके सिलेबस में नहीं है जेकेएसएसबी में, ठीक है, फिर भी पूछा गया है। इस प्रश्न का जवाब बखूबी मुझे लगता है सारे लोग दे पाएंगे। जल्दी से बताइए मुझे क्या होगा answer. What is the content of lime in Portland cement? Portland cement में लाइम की percentage, what is the content of lime in Portland cement, बताइए फटाफट। बिल्कुल करेक्ट, लाइम के लिए क्या हो जाएगा 60 से 67%। अब इस तरीके के कई सारे क्वेश्चन पूछे हैं, सिलिका की परसेंटेज पूछी गई है, लाइम की पूछी गई है, यानी कि सीमेंट और कंक्रीट दोनों के बारे में आपको पढ़ना है। ये तो फॉर श्योर आप दिमाग में, माइंड में मेकअप करके ही जाना, सीमेंट को छोड़ के मत जाना। और जेकेएसएसबी। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न देखिए, next question, next question guys. और जिनके पास अड्डा 24/7 का एप्लीकेशन नहीं होगा, यहीं पे पिंड है लिंक चैट सेक्शन में ही, वहाँ से डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा। चैट सेक्शन में आपको पिंड लिंक दिखाई दे रही होगी। ऐप तो जरूर रखो, ऐप में ही आपको क्लासेस भी मिलती हैं सारी की सारी। Thank you so much Vishal. The irrigation efficiency is 80%, conveyance losses are 20% and the actual depth of watering is 16 centimeter. The depth of water required in centimeter at the canal outlet. अब देखो मैं इस क्वेश्चन को कहूंगा ना कि बहुत सारे बच्चों के यहाँ पे दो आंसर आएंगे। कुछ बच्चों का आंसर देखो अब डी भी आ रहा है, यार डी कैसे आ रहा है तुम लोग का? जिनका डी आंसर आ रहा है भैया पढ़ने की जरूरत है, कायदे से पढ़ाई करो। बी और सी में आंसर आता तो मैं थोड़ा सा बात कर सकता था कि आप लोगों से थोड़ा सा डिस्कस कर सकता था कि चलो नहीं समझदार हो। अभी समझदारी कहाँ चली जाती है जब ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो बताइए।
चलो अच्छी बात है, तुक्के मार रहे थे। देखो यहाँ पे, यहाँ पे लिख दिया ना कि if the irrigation efficiency is 80%, यदि इरिगेशन एफिशिएंसी 80% है। अब ये जो वर्ड है ना, यहाँ पे इरिगेशन एफिशिएंसी ना लिखकर इनको एप्लीकेशन एफिशिएंसी लिखना चाहिए था। जेकेएसएसबी ने जो आंसर दिया इस प्रश्न का पहले ही बता दे रहा हूँ, वो दिया है बी ऑप्शन 25। 25 कब होगा? देखो ध्यान से, जब कन्वेयंस पानी को ले जाने में लॉसेज हो रहे हैं 20% के, यानी कि कन्वेयंस एफिशिएंसी 80% हो गई। 20% लॉस मतलब एफिशिएंसी कितनी हो गई, नीटा सी की वैल्यू कितनी हो गई, 80%। अब यहाँ से पानी को जब सप्लाई किया जाता है फील्ड पे, तो एप्लीकेशन नीटा ए यहाँ पे अगर आपको दिया रहता 80%, और फाइनली पानी कितना पहुंच रहा है, 16 सेंटीमीटर, 16 सेंटीमीटर पानी पहुंच रहा है पौधों के पास। तो हम निकाल सकते थे कि यहाँ से कितना हमने पानी सप्लाई किया होगा, यहाँ से पानी कितना सप्लाई किया होगा ये निकाल सकते थे बहुत आसानी से। कैसे निकालेंगे आपको देखो, जो हमने सप्लाई किया डिस्चार्ज क्यू, इसका 80% पहुंचा कहाँ पे, इस पोजीशन पे, यहाँ पे Q1 की जगह, तो इसका 80% पहुंचा तो इसका 0.8 का मल्टीप्लाई कर दिया। अब ये हो गई वैल्यू किसकी, Q1 की। अब Q1 में फिर 80% पहुंचा ग्राउंड पे, तो Q1 का ग्राउंड पे 80% पहुंच के कितना हो जा रहा है, 16। 16 इक्वल टू क्या हो जा रहा है, 80% ऑफ Q1। 80% ऑफ Q1 की वैल्यू कितनी लिख देंगे, Q इंटू पॉइंट एट। तो यहां से हम लोग Q की वैल्यू निकाल लेंगे। Q की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 16 अपॉन पॉइंट एट इंटू पॉइंट एट। यहां से आंसर आपका आ जाएगा 25 centimetre. This is your final answer B option. लेकिन मैं कहूंगा कि यहाँ पे केवल इरिगेशन एफिशिएंसी लिखा है तो बहुत सारे बच्चे इसको टोटल इरिगेशन एफिशिएंसी समझ सकते हैं, क्योंकि 80% यहाँ लिखा भी हुआ है और 20% का लॉस यहाँ लिख दिया है कन्वेंस का। तो कोई ऐसा भी समझ सकता है कि सर ओवरऑल इरिगेशन की एफिशिएंसी जो है 80% है और जिसमें 20% कन्वेंस में लॉस हो जा रहा है। तो अगर 20 16 यहाँ पे पानी पहुंच रहा है, कन्वेंस में टोटल लॉस 20% का हो रहा है, यानी कि 16 में 0.8 का डिवाइड कर देंगे तो 20 मिलेगा, 20 आंसर लगा सकते थे। और काफ़ी बच्चों ने यहाँ पे 20 आंसर लगाया भी है एग्जामिनेशन में, लेकिन यहाँ पे आपका आंसर उन्होंने 25 दिया था। क्यों, रीज़न बता दिया मैंने, यहाँ पे क्या मिस्टेक है एग्जामिनर से। यहाँ पे क्वेश्चन लिखने में, फ्रेमिंग में यहाँ पे क्लियरली मेंशन होना चाहिए कि ये जो एफिशिएंसी है, the application efficiency is 80% and conveyance losses are 20%, इस तरीके से इनको लिखना चाहिए था, ठीक है।
क्लियर है? पंद्रह तो कभी नहीं आएगा यार, पंद्रह कैसे आएगा? आप सोचो कि यहाँ सोलह पानी पहुंच रहा है, कोई कह रहा है पंद्रह, मतलब सोचो थोड़े दिमाग से कि सोलह पहुंचाना है, सोलह सेंटीमीटर पानी, यहाँ से पंद्रह छोड़ोगे और बीच में नुकसान भी हो रहा है और यहाँ पे सोलह पहुंच जाएगा। तो कॉमन सेंस वाली बात है ना यार। कैनल आउटलेट मतलब जहाँ से पानी वहां से छोड़ा जा रहा है, ठीक है। एक क्रेजी क्वेश्चन आके पूछ रहा है कि सर जी आप एग्जाम नहीं देते क्या? मेरे को ज़रूरत नहीं है बेटा, जब देना था तो मैंने खूब एग्जाम दिए हैं, ठीक है। उन एग्जामिनेशन से मेरा क्या होगा? मेरे पढ़े हुए काफ़ी बच्चे हर डिपार्टमेंट में बैठे हुए हैं। डीआरडीओ का रिजल्ट, डीआरडीओ JE का रिजल्ट देखो, अभी प्रॉबेबली बोल नहीं सकता हूँ कब आएगा, लेकिन चांसेस हैं कि एक से डेढ़ महीने के अंदर आपको रिजल्ट पहले एग्जामिनेशन का देखने को मिल जाए। इतना समझ लो कि यहाँ पे एफिशिएंसी अस्सी परसेंट है, यहाँ पे एफिशिएंसी अस्सी परसेंट है, तो बस डिस्चार्ज जो जा रहा है यहाँ से यहाँ, इसका अस्सी परसेंट यहाँ पहुँच रहा है तो अस्सी परसेंट इसका मल्टीप्लाई कर दिया पॉइंट एट का, यहाँ से यहाँ जा रहा है तो फिर उसका इसमें फिर पॉइंट एट का मल्टीप्लाई कर दिया, बराबर किसके कर दिया सोलह के, क्यू की वैल्यू निकाल लेंगे। चलिए अगला प्रश्न देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गाइस देखो यार, अब यहाँ पे ये प्रश्न जो मैंने पीछे एक्सप्लेन किया था ना इस क्वेश्चन को, कि जब भी आपसे पूछा जाएगा लेंथ तो लेंथ आपको निकालना है। अब इस प्रश्न में कुछ लोग तो स्मार्ट वर्क एग्जामिनेशन में करेंगे और तुरंत पहला वर्ड, पहला चीज निकालते ही, एनएच निकालते ही तुरंत आगे बढ़ जाएंगे। यहाँ पर पढ़िए एक बार क्वेश्चन को क्या लिखा हुआ है। The area of certain district is fourteen thousand square kilometre, area is given here. अरे क्या हो गया यार, तुम क्यों आपस में बातें कर रहे हो, गुस्सा हो जाएगा, ये हो जाएगा, पढ़ाई पे फोकस करो। किस क्या तुम लोग आपस में लगे हुए हो, मतलब थोड़ा भी आप लोग देखो यार, मैं एक बात जेन्युइन बात बता रहा हूँ कि सब चीज़ें ना धरी रह जाती हैं, केवल एक ही चीज़ काम आएगी, वो क्या, आपकी पढ़ाई और आपका सिलेक्शन होगा तो आपकी पढ़ाई को सब लोग क्रेडिट देंगे, आपकी मेहनत को क्रेडिट देंगे, नहीं होगा तो हमेशा यही कहे जाओगे कि बस केवल टाइम पास करता था। तो इस चीज़ से अगर आपको निकलना है तो आपको मेहनत करनी है, मेहनत करिए, ठीक है।
यहाँ पे तो हालांकि चूजन ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन भी लिखा हुआ मिल गया। सीधे सीधे यहाँ पे देखो इसमें क्या है, इसमें जो पहला ऑप्शन है ना ये वाला, मतलब जो टोटल एरिया दिया हुआ है, एरिया कितना दिया हुआ है चौदह हज़ार, चौदह हज़ार डिवाइडेड बाई पचास करते ही हमें क्या मिल जाता है, एन एच की लेंथ। ये तुरंत हमने क्या निकाल लिया कि दो सौ अस्सी आ गया सर यहाँ से, ये हमारे लेंथ ऑफ एन एच आ गई और ए ऑप्शन को ही करेक्ट कर दिया कुछ बिना सोचे समझे, ठीक है। ए ऑप्शन को हमने तुरंत करेक्ट कर दिया, ठीक। लेकिन दूसरा जो इसमें ऑप्शन है इसको भी तो निकालना है, एस एच वाला। क्या फॉर्मूला बताया था एस एच के लिए, जल्दी से बता दो फटाफट। नंबर ऑफ टाउन्स यहाँ दिए हुए हैं लेकिन पॉपुलेशन वगैरह भले ही नहीं दी हुई है, लेकिन नंबर ऑफ टाउन्स तो दिए हुए हैं। नंबर ऑफ टाउन्स दिए हुए हैं तो पॉपुलेशन का मल्टीप्लाई करो, sixty two point five, sixty two point five, एक तो उस वाले फॉर्मूले से निकाल लो चौदह हज़ार अपन पच्चीस, उससे ऑप्शन मैच नहीं करेगा, हालांकि दूसरा ऑप्शन मैच करेगा लेकिन फर्स्ट उसका मैच नहीं करेगा पोर्शन। तो पंद्रह का मल्टीप्लाई कीजिए और इसमें से दो सौ अस्सी घटा दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा कितना, six fifty seven, six fifty seven के आसपास आ रहा होगा। ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ये एस एच की लेंथ निकल जाएगी, ठीक है। एसएससी JE का रिजल्ट कब आएगा? कोई भी रिजल्ट कब आता है? जब आयोग अपनी वेबसाइट पे डाल देता है तब, राइट। उसके बाद हम आपको इन्फॉर्म कर देते हैं। तो ये सब क्वेश्चन इररिलेवेंट क्वेश्चन क्यों पूछते हो यार, तुम लोग पढ़े लिखे सेंसिबल हो कि नहीं? मेरे जेब से अगर रिजल्ट आना होता और मेरे घर में रिजल्ट बन रहा होता तो मैं बता देता कि हाँ अभी चौथा नाम लिखा जा रहा है, पांचवें नाम टाइप होने की कगार में है और छठा नाम टाइप हो जाएगा तो रिजल्ट को प्रकाशित कर दिया जाएगा। ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। अपडेट रहिए, वेबसाइट पे देखते रहिए, रिजल्ट जब आना होगा आ जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, next question, calculate the weight of 1 meter length of the 16 mm diameter steel rod, unit weight is given 7850 kg per meter cube। अगर यूनिट वेट इतना दिया होगा 7850 तो उस केस में आप लोग निकाल भी सकते हो, स्टैंडर्ड फॉर्मूला भी याद है। अगर यूनिट वेट कुछ बदल दे तो हमें निकालना पड़ेगा, स्टैंडर्ड फॉर्मूला काम नहीं आएगा। तो दोनों ही मेथड देख लेंगे कि किस तरीके से निकाला जाएगा यूनिट वेट। कैसे निकालेंगे, वॉल्यूम का मल्टीप्लाई कर दो यार वेट में, यूनिट वेट में, ठीक है। यार गजब बेइज्जती है, ऐसा कुछ नहीं है। देखो वॉल्यूम का मल्टीप्लाई कर देंगे। अब बार्स जो है एक मीटर की ही दे रखी है, एक मीटर की बार दे रखी है आपको यहाँ पे। लेट अस सपोज ये हमारे पास बार है, स्टील की बार, जिसकी लेंथ है एक मीटर।
एरिया इसका निकाल सकते हो, cross section area pi by four D का square, right, pi by four D square into length one metre कर देंगे तो ये आपका वॉल्यूम आ जाएगा, और वॉल्यूम इंटू यूनिट वेट कर देंगे तो ये इसका वेट आ जाएगा, ठीक है। तो वॉल्यूम आपने निकाल लिया पाई बाई फोर इंटू सोलह का स्क्वायर इंटू सेवन एट फाइव जीरो, यहाँ से आपको क्या मिल जाएगा, वेट मिल जाएगा, वेट इन केजी। तो जब डेंसिटी इतनी होती है सेवन एट फाइव जीरो तो डायरेक्टली भी आप इसको सॉल्व कर सकते हो। हालांकि यहाँ पे केजी पर मीटर क्यूब में है और ये सोलह जो रखा गया है एमएम में रखा गया है, तो इसको भी चेंज कर लोगे एमएम से मीटर में, स्क्वायर है तो यहाँ पे ten to power minus six हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग निकाल सकते हैं। या फिर एक दूसरा फॉर्मूला, शॉर्ट फॉर्मूला क्या होता है, D square upon one sixty two, सीधे सीधे यूज करो और आपको यहाँ पे यूनिट लेंथ की वेट आ जाएगी। और यहाँ पे अगर लेंथ अगर वन मीटर की जगह दस मीटर दिया रहता तो यहाँ पे एल का मल्टीप्लाई कर देते तो एल लेंथ का वेट आ जाता, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप लोग निकाल सकते हो। कितना हो जाएगा, सोलह का स्क्वायर, और यहाँ पे एम एम में ही रखते हैं डी को, डी को एम एम में रखते हैं वन सिक्सटी टू। यहाँ से आप निकाल लेंगे कितना आ रहा है, फटाफट बता दीजिए गाइज। वन पॉइंट फाइव एट के जी आ रहा होगा। सी ऑप्शन इज करेक्ट, यहाँ पे आपका सी ऑप्शन आ रहा होगा, C option is absolutely correct, C option आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला कंपोजिट स्लीपर इंडेक्स सीएसआई, बहुत अच्छे क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं, पहले भी बताया मैंने, यूट्यूब पे भी कराया है। यहाँ से क्वेश्चन जो आया हुआ है इसको बताइए पहले आप लोग फटाफट, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। सीएसआई का सबसे पहले फॉर्मूला बता दो, किस काम में आता है ये पूछा गया है, ये तो आसान क्वेश्चन हो गया, लेकिन इसके फॉर्मूले पे भी क्वेश्चंस आ सकते हैं। बिल्कुल चला दूंगा क्रेजी क्वेश्चंस। देखिए यहाँ पे बिल्कुल सही बता रहे हैं, बहुत सारे लोगों ने बताना स्टार्ट कर दिया। देखो कंपोजिट स्लीपर इंडेक्स सीएसआई का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, आपको पता है कि यहाँ पे स्ट्रेंथ और हार्डनेस का रोल है। इस तरीके से इसके फॉर्मूले को याद करोगे ना तो फॉर्मूले के साथ ही पता चल जाएगा कि किस चीज़ में ये यूज़ किया जाता है सीएसआई। तो S plus ten H divided by twenty, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, ये फॉर्मूला आप लोग को अच्छे से याद रखना है। जहाँ पे एस क्या होता है, strength index, S is what, strength index.
और H is what? Hardness index. H is what? Hardness index, ठीक है, strength index and hardness index. और टिम्बर के लिए जब मेजर किया जाता है ये दोनों ही दोनों, तो कितने मॉइस्चर कंटेंट पे? 12% मॉइस्चर कंटेंट पे मेजर किया जाता है। 12%, 12% के मॉइस्चर कंटेंट पे ये मेजर किया जाता है। 12% के मॉइस्चर कंटेंट पे इसको मेजर करते हैं। ये जो फॉर्मूला ऊपर लिखा हुआ है ना, S plus ten H upon twenty, यहाँ से मिलता है कंपोजिट स्लीपर इंडेक्स की वैल्यू, जो बताती है स्ट्रेंथ और हार्डनेस के बारे में आइडिया, यानी कि सी ऑप्शन बिल्कुल इसका करेक्ट हो जाएगा। अब इसकी ना मिनिमम वैल्यू भी पूछी जाती है, इसकी मिनिमम वैल्यू भी पूछी जाती है आपसे एग्जामिनेशन में, एसएससी जेई में भी पूछा गया है, अभी रिसेंट के प्रीवियस ईयर के कुछ एग्जामिनेशन में, एसएससी जेई में, बाकी के एग्जामिनेशन में भी पूछा जाता है। ट्रैक स्लीपर के लिए कितनी होती है, कोई बताएगा क्या मुझे? ट्रैक स्लीपर, जो ट्रैक पे स्लीपर बिछाई जाती है, ट्रैक स्लीपर के लिए फटाफट बता दीजिए मिनिमम वैल्यू। नॉर्मल ट्रैक पे जो स्लीपर होती है उसके लिए इसकी minimum value, minimum value of C C S I, minimum value composite sleeper index बता दीजिए फटाफट। और ट्रैक स्लीपर 1432 बता रहे हैं, ट्रैक स्लीपर के लिए 1432 नहीं बेटा, 1432 आपने पढ़ा है जरूर, आपको थोड़ा बहुत याद आ रहा है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन 1432 नहीं, 700 कितना होता है जल्दी से बता दो। 785 शायद ना, हाँ लगभग लगभग <laughs> हद तक पहुंच रहे हो, 783, ठीक है, कहीं कहीं 785 आपको दिख लिखा हुआ मिल जाएगा, ठीक है, 783 याद कर लेना। ऑप्शन में ऐसा नहीं मिलेगा कि 83 भी 82 भी है, इस तरीके से ऑप्शन नहीं मिलेगा। क्रॉसिंग स्लीपर के लिए, क्रॉसिंग स्लीपर के लिए बेटा, क्रॉसिंग पे जो स्लीपर होगा उसके लिए तेरह सौ बावन, तेरह सौ बावन। और जो 1455 जो पढ़ा है ना आपने, 1455, वो किसके लिए होता है? ब्रिज स्लीपर के लिए, ब्रिज स्लीपर के लिए। नीचे लिख दिखाई देगा कि नहीं, दिखाई देना चाहिए। ब्रिज स्लीपर के लिए इसकी वैल्यू होती है 1455। यही तीन वैल्यू आपसे पूछ सकता है मिनिमम वैल्यू के रूप में, यही तीन वैल्यू आपको मिनिमम वैल्यू के रूप में पूछा जा सकता है, इसके अलावा क्वेश्चन नहीं आएगा। अब देखो सीएसआई से जो क्वेश्चन आएगा किस चीज को मेजर करता है, स्ट्रेंथ एंड हार्डनेस, फॉर्मूला क्या होता है ये, मिनिमम वैल्यू क्या होती है ये, खत्म हो गया सीएसआई, कितने मॉइस्चर कंटेंट पे, ये खत्म। अब क्या बनेगा यहाँ से क्वेश्चन, कुछ नहीं बनेगा।
खत्म, खेल खत्म यहाँ से। आगे बढ़ें, अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो फटाफट बताओ। इसलिए मैं बोलता हूँ कि जब कॉपी में कुछ चीज़ें लिखा करो तो सब चीज़ें एक जगह लिख लिया करो ताकि कंफ्यूजन क्रिएट ना हो। चलिए बताइए यहाँ पे the core cutter test the volume of the soil is taken as equal. अब वॉल्यूम, सॉइल का वॉल्यूम अभी क्वेश्चन कराया था तो वहां पे मैंने हिंट भी दिया था मैंने आपको, ये कोर कटर टेस्ट में जो सॉइल का वॉल्यूम होता है taken as equal to the external volume of the dolly. External volume से कोई मतलब ही नहीं है उसके, सॉइल कहाँ आएगा, उसके इंटरनल वॉल्यूम में ही आएगा कटर के, कटर जो होगा उसके इंटरनल वॉल्यूम में, डॉली से तो मतलब ही नहीं है। To the external volume of the cutter, to the internal volume of the dolly, to the internal volume of the cutter. Cutter के इंटरनल वॉल्यूम के बराबर ही सॉइल का वॉल्यूम कंसीडर करेंगे, उसी में तो सॉइल आएगी, उसी में से तो निकल रही है soil. D option is absolutely correct, आज ही बताया था इसको, इसमें तो गलती हो ही नहीं सकती थी। मोहित सी कैसे बोल रहे हो भाई मेरे। अगला प्रश्न देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए और बताइए मुझे फटाफट। The minimum length of intermediate sight distance ISD provided in the hilly road. अब ISD की बात कर रहे हैं, इंटरमीडिएट साइट डिस्टेंस। जब भी intermediate sight distance, hilly road लिखा है चाहे कोई सी भी रोड लिखा रहा है, ISD की बात करते हैं तो ISD का मतलब क्या हो जाता है, जब इंटरमीडिएट मतलब दो व्हीकल आमने सामने से आ रही हैं तो इनके बीच की इंटरमीडिएट साइट डिस्टेंस कितनी होनी चाहिए, एटलीस्ट इतनी होनी चाहिए कि ये अपने स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस पे रुक जाए और ये भी अपने स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस तक की दूरी इसको मिले रुकने के लिए। तो टोटल ISD जो होगी दोनों के बीच की intermediate sight distance two times of SSD के बराबर होनी चाहिए। It is equal to the two times of the SSD। ठीक है, it's A, A option is correct. ठीक है, अगला, in RCC member if the beam is over reinforced and loaded up to the destruction the failure will occur due to। अब यहाँ से कई सारे क्वेश्चन बनते हैं। ओवर रेनफोर्स सेक्शन है, लोडेड अप टू डिस्ट्रक्शन, जहां तक उसमें फेलियर हो रहा है वहां तक लोड किया जा रहा है उसको, और यहाँ पे पूछ रहा है कि the failure will occur due to, किसकी वजह से फेलियर होगा, ओवर रेनफोर्स सेक्शन है, वो ओवरटेकिंग जोन होता है बेटा, थ्री टाइम्स डिजायरेबल और फाइव टाइम्स, वो ओवरटेकिंग जोन होता है। यहाँ पे पूछा था इंटरमीडिएट साइट डिस्टेंस ISD, दोनों में डिफरेंस है, किसी भी चीजों को किसी भी चीज से मिक्स मत करो। नहीं लक्ष्मण, रोज नहीं होगी ये क्लास इस टाइम पे, जो क्लास चलती थी आठ बजे से ही चलेगी।
आरसीसी खत्म होगा फिर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराऊंगा। आईएसटी आरसीसी और वैसे भी बहुत जल्द खत्म कराने वाला हूँ। तो यहाँ पे देखो, अब ऑब्वियस सी बात है कि ओवर रेनफोर्स सेक्शन आपका फेलियर किधर होता है, कंक्रीट के साइड में। ब्रिटल फेलियर बोलते हैं, कंक्रीट ब्रिटल मटेरियल है, ब्रिटल फेलियर होता है, सडन होता है, ये सडन फेलियर होता है, ब्रिटल फेलियर होता है। प्राइमरी कंप्रेशन फेलियर बोलते हैं इसको, इसको क्या बोलते हैं, primary compression failure, primary compression failure, right. It is known as what, primary compression failure. Crushing of concrete की वजह से होगा 100%। अगर आपका अंडर इन्फोर्स सेक्शन होता तो उसमें सेकेंडरी कंप्रेशन फेलियर, क्योंकि पहला फेलियर जो टेंशन साइड में होता है वो स्टील में एलोंगेशन की वजह से क्रैक दिखते हैं, उसके बाद कंक्रीट फेल होता है, that is why it is known as secondary compression failure. किसको किसको बोलते हैं, अंडर इन्फोर्स सेक्शन को, जिसको डक्टाइल फेलियर के नाम से भी जाना जाता है, जिसमें सफिशिएंट वार्निंग साइंस मिलते हैं, क्रैक्स वगैरह दिखाई देते हैं आपको, जिससे कि आप प्रॉपर टाइम से रहते हुए रिपेयर करा सको, मेंटेनेंस करा सको या फिर स्केप कर सको, ठीक है। बना दूंगा उस पर अलग से एक वीडियो, शैडो ऑफ डीड्स। परसों के एग्जामिनेशन को जो भी देने जा रहा है, अभी आपको बोलूंगा कि CPM and PERT estimation and costing, CPM and PERT को स्पेसिफिकली देख लो, इतना समय है कि सीपीएम एंड पर्ट के छोटे छोटे फॉर्मूले, फ्री फ्लोट, स्लैक, ये सब क्या होता है, क्रैशिंग क्या होती है, सीपीएम में क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पर्ट में क्या है, ये सब सारी चीज़ें देख के जाना अच्छे से, ठीक है। अब देखो अगले प्रश्न पे बढ़ने से पहले मैं बता दूं सभी को, जितने भी एस्पिरेंट हैं जिनकी ब्रांच सिविल इंजीनियरिंग है, उनके लिए सभी एग्जामिनेशन के लिए एक संपूर्ण पैकेज जो बोलते हैं सिविल इंजीनियरिंग महापैक अवेलेबल है अड्डा 24/7 के एप्लीकेशन पे। ऐप का लिंक आपको यहीं मिल जाएगा चैट सेक्शन में, डिस्क्रिप्शन में भी, वहां से ऐप डाउनलोड करके, और उसके बाद ऐप में जैसे ही जाएंगे आप तो उसमें गेट एंड इंजीनियरिंग एग्जाम्स करके एक सेक्शन दिखाई देगा, उसी में सारे के सारे इंजीनियरिंग के कोर्सेज दिखाई देते हैं, उसमें आपको सिविल इंजीनियरिंग महापैक दिखाई देगा। डिस्काउंटेड प्राइस में किसी भी एस्पिरेंट को ज्वाइन करना है, you can use my referral code, इसको यूज़ करके आप मेरे से जुड़ सकते हैं, ज्वाइन करके अपनी क्लासेस को ले सकते हैं। कोई भी क्वेरी होगी मुझसे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। जेकेएसएसबी का एक सेपरेट बैच है जो जिसकी क्लासेस इसमें भी मिलेंगी आपको, और इसको अलग से ज्वाइन कर सकते हो, प्राइस में थोड़ा बहुत डिफरेंस है, और सारे के सारे बैचेज ही लगभग 2000 से 3000 के बीच में आपको मिल जाते हैं। इसमें भी same discount coupon code Y293 ही यूज़ करिएगा पेमेंट के पहले, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने है, जल्दी से बता दीजिए फटाफट। नहीं, बकलिंग नहीं होगी लक्ष्मण, बकलिंग नहीं होती है उसमें। जब एक्स्ट्रा टेंशन आता है ना बॉटम साइड में, तो उस टेंशन की वजह से स्ट्रेन डेवलप होता है, उस स्ट्रेन की वजह से कंक्रीट में क्रैक्स दिखते हैं।
दोनों ही होगी, महापैक में सारी रिकॉर्डेड भी होंगी, सारी की सारी लाइव क्लासेस जो मिल रही हैं वो भी इसमें दिखेंगी, सब्जेक्ट वाइज सब्जेक्ट के नाम से। वहाँ पे एग्जाम का नेम या जेकेएसएसबी इस तरीके से नहीं दिखाई देगा, लेकिन हाँ आरसीसी की क्लास चलेगी तो आरसीसी दिखाई देगा, उसके अंदर वही क्लास दिखाई देगी जो इसमें चल रही होगी। और पहले जो हो चुकी हैं सारी क्लासेस, जितनी भी हो चुकी हैं, एक डेढ़ साल, दो साल, तीन साल पहले भी, सारे सब्जेक्ट की क्लासेस इसमें दिखाई देंगी, टेस्ट सीरीज वगैरह सब कुछ, ये अंतर रहता है। यहाँ पे देखिए पूछा है कि the width of carriage way of two lane without the raised curve, raised curve उसमें नहीं है, कर्व नहीं प्रोवाइड कराया गया। आपको पता है ना कर्व रोड के साइड में जो रेज्ड पोर्शन हम लोग देते हैं, यहाँ पे कर्व नहीं है तो कोई दिक्कत ही नहीं है। कैरिज वे टू लेन है, पर लेन कितना मानते हैं, three point five into two कर देंगे, सेवन हो जाएगा। सिंगल लेन बोलता तो थ्री पॉइंट सेवन फाइव टिक लगा देते। अब ये बताओ कि रेज्ड कर्व अगर होता तो कितना लगाते हैं आंसर, ये बता दो, कितने लोग बता सकते हैं। अगर रेज्ड कर्व दिया होता तो क्या आंसर लगाते, विद रेज कर्व्ड लिखा रहता तो कितने लोग बता सकते हैं? विद रेज कर्व्ड लिखा होता तो क्या आंसर टिक लगाते? देखो क्यूट ने बोला एक सेवन पॉइंट फाइव विद और विदाउट सेवन, इंटरमीडिएट रहता तो फाइव पॉइंट फाइव। जल्दी से बता दें बाकी लोग, सेवन पॉइंट फाइव लगा देते क्या? चलो वेरी गुड यार, बहुत अच्छी बात है, आप लोग पढ़े हुए हो थोड़ा बहुत अच्छे से, ठीक है। अच्छा लगता है जब इस तरीके के क्वेश्चंस में थोड़े बहुत वेरिएशन करने पे भी आप लोग आंसर बता देते हो तो। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, dash aggregate provided good durability to the concrete. कौन सा एग्रीगेट ड्यूरेबिलिटी मतलब लॉन्ग लास्टिंग होगा आपका कंक्रीट, कौन सा एग्रीगेट प्रोवाइड कराने पे? चार ऑप्शन दिए हुए हैं, फ्रिक्शन, प्लास्टिक, इलास्टिक, इनइलास्टिक और इलास्टिक। ये तो ऑप्शन से ही कर लोगे, ऐसे क्वेश्चंस के लिए पढ़ने की जरूरत नहीं है कहीं थ्योरी, ऑप्शन से ही आप सही आंसर कर ले जाओगे। I know I know बहुत सारे लोगों का पाँच या छः को एग्जामिनेशन है आप में से। क्या होगा answer? Aggregate provide good durability to concrete, friction aggregate, plastic, inelastic, elastic. Elastic aggregate हो जाएगा यहाँ पे। अरे ड्यूरेबिलिटी कौन ज्यादा ड्यूरेबल होगा ये पूछ रहा है। It is what? It is elastic aggregate ना, इलास्टिक, इलास्टिसिटी जिसमें होगी वो ड्यूरेबल ज्यादा होगा। इसमें इतना ज्यादा सोचने वाली <laughs> बात थी नहीं। फ्रिक्शन ड्यूरेबल कैसे होगा?
उसमें डिटोरिएशन होने लगेगा, टूटने लगेगी सरफेस एजेस से, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, additional transverse reinforcement is provided at the face. देखो ये साइड फेस रेनफोर्समेंट की बात कर रहा है, ये किसकी बात कर रहा है? साइड फेस रेनफोर्समेंट की ही बात कर रहा है। If depth of the member subjected to torsion, अगर डेप्थ टॉर्जन सब्जेक्ट मतलब टॉर्जन आ रहा होगा उसके पर्टिकुलर सेक्शन पे, तो उस केस में टॉर्जन अगर नहीं लिखा होता तो कितना होता? 750 आपको पता है। टॉर्जन आ जाने की वजह से कितना हो जाता है? 450। दोनों ही प्रोविजन मैंने अभी यूट्यूब पे आरसीसी पढ़ाया उसमें भी समझाया था आपको। यहाँ पे आपका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ए ऑप्शन इज करेक्ट। अभी यूट्यूब पे जो आरसीसी जे एंड के वाली चल रही है उसमें भी बताया मैंने आपको। ऐसे क्वेश्चन में गलती नहीं करनी है, बिल्कुल करेक्ट। अगला प्रश्न देखिए, बहुत ही सिंपल साधारण, कुछ नहीं करना है इसमें। देखो आया हुआ है, कहने को तो plinth area estimation and costing का क्वेश्चन है, लेकिन क्वेश्चन तो ऐसा है कि जैसे छोटे बच्चे भी कर देंगे छोटे स्कूल के। Calculate the cost of construction using the plinth area method when the plinth area and the plinth area rate दोनों ही दिया हुआ है। Plinth area is what? 10 metre square. Plinth area rate is what? 1000 rupees per metre square. Multiply तो करना है यार, 10 into 1000, 10,000 is the rate of construction. 10,000 आपका आंसर हो जाएगा, कुछ नहीं करना इसमें। हाँ, 0.1% of the web area, gross web area provide कराते हैं इक्वली ऑन बोथ साइड, ठीक है। वर्टिकल क्रैक से प्रिवेंट करने के लिए हम लोग प्रोवाइड कराते हैं, लिंकेज की वजह से जो आता है। Primary objective of surveying, surveying का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है ये पूछा है। What is the primary objective of surveying? आसान है, बताइए आंसर आप लोग। Measurement of angles, levelling, fixing boundary, preparation of the plane और मैप। मेन जो ऑब्जेक्टिव होता है सर्वे करने का उसका यही होता है ना कि हम मैप वगैरह और प्लान पूरा का पूरा प्रिपेयर कर लें। बिल्कुल प्रिपरेशन ऑफ प्लान और मैप प्राइमरी ऑब्जेक्टिव तो यही होता है। डिटेलिंग्स वगैरह बाद में और भी चीज़ें हम लोग निकालते हैं, एस्टिमेशन, उसकी कॉस्टिंग वगैरह, लेकिन प्राइमरी ऑब्जेक्टिव होता है कि प्लान प्रिपेयर करना और मैप बनाना, ठीक है, बिल्कुल। अगला, continuity equation and Bernoulli equation are based on the law of conservation of. Continuity equation किस लॉ पे बेस्ड होती है और बर्नौली इक्वेशन किस लॉ पे बेस्ड होती है, ये दोनों पूछा गया है इसमें। चार ऑप्शन दिए हुए हैं। कंटिन्यूटी इक्वेशन के लिए आपको पता है net mass is constant, mass conservation पे Bernoulli equation is based on the energy conservation. Simple है, हालांकि एफएम का क्वेश्चन है, आप लोग आसानी से बता सकते हो इसको। D option is absolutely correct.
अगला प्रश्न, next. Good evening Ashish. The porosity N of the given soil is defined as the ratio of the volume of void to dash for the given soil mass. Porosity of a given soil, porosity of a given soil sample is defined as the ratio of volume of the void dash of the given soil mass. N को कैसे डिफाइन किया जाता है? ऊपर लिखा हुआ है ना, given as the soil sample define as the ratio of volume of void, ऊपर वीवी अपॉन नीचे total volume of soil, V होता है टोटल वॉल्यूम ऑफ सॉइल, तो ये ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट। वॉइड रेशियो होता तो क्या होता, नीचे वॉल्यूम ऑफ सॉइल सॉलिड हो जाता। अगला प्रश्न देखिए, next question, calculate the base width of the gravity dam for no tension condition if the height of the dam is 150 meter and the specific gravity of the material is 2.4. Consider the uplift pressure is 0. Uplift pressure 0 लेने का मतलब है कि C uplift coefficient को 0 मान लेंगे हम लोग। यहाँ पे आपसे पूछा है कि बेस विड्थ ग्रेविटी डैम का, और इसके सारे फॉर्मूले आपको लिखवाया हूँ फ्रिक्शन के लिए भी, है ना। यहाँ पे तो नो टेंशन कंडीशन पूछा है, tension condition, no tension condition के लिए क्या फॉर्मूला लिखा था हमने, जल्दी से बता दीजिए। B is equal to greater than होना चाहिए, B is greater than H upon G minus C, यही तो लिखते थे। अब यहाँ पे H की वैल्यू दिया हुआ है इस प्रश्न में 150, G की वैल्यू दिया हुआ है स्पेसिफिक ग्रेविटी 2.4, C की वैल्यू को 0 ले लेंगे क्योंकि नो अपलिफ्ट है, नो अपलिफ्ट, अपलिफ्ट को कंसिडर करते तो 1 ले लेते, नो अपलिफ्ट, नो अपलिफ्ट के लिए 0 हो जाएगा ये। तो यहाँ पे आप लोग कैलकुलेट कर लीजिएगा, इसको कैलकुलेट करने के बाद कितना आंसर आएगा, 150 अपॉन अंडर रूट 2.4। एक बार बेटा कैलकुलेट करके बता दो मेरे को, क्या 96.82 आ रहा है क्या, 96.82 आ रहा है क्या, एक बार बताइए फटाफट। बिल्कुल यहाँ पे 96.82 सभी लोगों का आ रहा है आंसर, बिल्कुल A option is absolutely correct. यहाँ पे आपका ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ए ऑप्शन इज करेक्ट। अगला next question, what is the long term modulus of elasticity of M30 grade concrete when loading for 28 days? जल्दी से बता दीजिए, long term modulus of elasticity.
M thirty grade concrete when loading is twenty eight days. अच्छा क्वेश्चन है, आसानी से बता सकते हो। आपको बताया है ई सी थीटा पूछा है यहाँ पे, लॉन्ग टर्म। आपको पता है कि E C upon one plus theta C होता है, creep coefficient where theta C is creep coefficient, ये कितना होता है five thousand under root F C K upon one plus theta C, और थीटा सी ट्वेंटी एट डेज के लिए, आपको पता है ना कि सेवन डेज के लिए, ट्वेंटी एट डेज के लिए और वन ईयर के लिए थीटा सी की वैल्यू कितनी होती है two point two, one point six, one point one. यहाँ पे हम लोग रखेंगे one point six, five thousand under root thirty divided by one plus one point six, calculate करिए, यहाँ से आंसर आ जाएगा वन ज़ीरो पॉइंट फाइव थ्री। यहाँ पे इंटू टेन पावर थ्री में आएगा, मेगा पास्कल में गीगा पास्कल में दिया हुआ है तो गीगा पास्कल में ten point five three giga pascal हो जाएगा, मेगा पास्कल में आएगा तो गीगा पास्कल में कन्वर्ट कर लेना। B option is correct, B option is absolutely correct, ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा बी। अगला प्रश्न देखिए, next next question, next question देखिए, in tachometric survey the distance formula, tachometric survey में distance formula the additive constant is expressed as, tachometric survey में d is equal to क्या निकालते हैं, d is equal to K S plus C, right, where K is what, multiplying constant, K की वैल्यू कितनी होती है एफ अपॉन आई, ये मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट होता है। सी जो होता है एडिटिव कांस्टेंट, सी की वैल्यू होती है एफ प्लस डी, डी होता है इंस्ट्रूमेंट की एक्सिस जो होती है वहां से डिस्टेंस उसके लेंस तक की दूरी, राइट। तो पहला ऑप्शन पढ़ते हैं, फोकल लेंथ ऑफ ऑब्जेक्टिव। देखो कौन सा पूछा है इसमें, एडिटिव कांस्टेंट यानी सी की वैल्यू पूछा है, सी की वैल्यू पूछा है, क्या हो जाएगा ये, focal length of the objective lens F plus distance from the object lens to the vertical axis, बिल्कुल वर्टिकल एक्सिस से ऑब्जेक्ट लेंस की दूरी, बिल्कुल F plus D, A option he correct यहाँ पे दिखाई दे रहा है, सीधा सीधा दिख रहा है कि ए ऑप्शन में बोला गया है सर एफ प्लस डी के बराबर होगा सी की वैल्यू, एडिटिव कांस्टेंट यानी कि सी की वैल्यू पूछ रहा है, सी की वैल्यू एफ प्लस डी के बराबर होती है। गॉट इट और नॉट? किसी को कोई डाउट नहीं होगा, बिल्कुल क्लियर है, राइट। इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम, परेशानी, दिक्कत, समस्या नहीं होगी, राइट। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। देखो जैसा कि मैंने बताया था ना कि रेलवे से बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस आए हैं कि पहली ट्रेन कब चलाई गई, इंडिया से पाकिस्तान में पहली ट्रेन कब चली थी, जब आज़ादी के बाद, जब सेपरेशन हुआ उसके बाद। समझौता एक्सप्रेस नाम सुना होगा आपने।
यहाँ पे देखो क्वेश्चन पूछ लिया गया, एक तरह से समझ लो कि जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस भी आ रहे हैं एग्जामिनेशन में। When was the first train started from India to Pakistan? बता दीजिए फटाफट। इक्यावन में चलाई गई कि नहीं, फटाफट बता दो, इसका आंसर तो बता सकते हो आप लोग। 1951। चलो ये आप लोग के लिए होमवर्क है ये, जो लोग कंफ्यूज हो रहे हैं, बहुत सारे बच्चे बता रहे हैं सी, कुछ बच्चे बता रहे हैं ए, ये आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन है। कमेंट सेक्शन में आप लोग बताओगे बाद में, जब ये वीडियो एंड हो जाएगी उसके बाद। ये लास्ट क्वेश्चन ही था आज का, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में इसका सही आंसर बताना है, ट्रेन का नाम लिखना है और कब चलाई गई थी। लास्ट क्वेश्चन का होमवर्क क्वेश्चन का आंसर देना है आपको, ठीक है। बहुत सारे लोग सही भी बता रहे हैं, मैं देख रहा हूँ। तो आज की सभा यहीं समाप्त करते हैं। आज हमने ठीक ठाक क्वेश्चन कर लिए और मिलते हैं आपसे फिर नेक्स्ट वीडियो में, राइट। और बाकी यार देखो, जो भी बच्चे पेड क्लासेस में क्लासेस करना चाहते हैं, एटलीस्ट एग्जामिनेशन जिनको देना है JKSSB का, जो अभी रिसेंट वैकेंसीज हैं, अच्छी खासी वैकेंसीज हैं, उन सभी से बोलूँगा कि आपको ज्वाइन करके अपनी क्लासेस को स्टार्ट करना चाहिए। जो पढ़ रहे हैं ऑलरेडी वो तो बहुत अच्छी बात है, स्टार्ट हो चुकी हैं क्लासेस। जो एक दो क्लासेस निकली होंगी वो आपको रिकॉर्डेड मिल जाएंगी। मेरी क्लास इसमें जल्द ही स्टार्ट होने वाली है, मेरी भी कुछ ही दिनों में। तो इस पर्टिकुलर बैच को आप ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से डाउनलोड करिए अड्डा 247 का एप्लीकेशन। और किसी भी स्टूडेंट को कोई सा भी बैच ज्वाइन करना होगा ना, you can use this discount coupon code. केवल और केवल इस कूपन कोड को आपको यूज़ करना है और आपको ऑटोमेटिकली सारे के सारे बेनिफिट और प्राइस भी इसकी ड्रॉप हो जाएगी, मिनिमम प्राइस में ये बैचेस मिल जाएंगे। वाई टू नाइन थ्री याद रखिएगा, this is the coupon code for every batches, ठीक है। चलिए मिलता हूँ आपसे फिर आगे, आज के लिए इतना ही है ना। बिल्कुल होंगे ऐसे सेशन। और आज का सेशन आप लोगों को कैसा लगा गाइज ज़रूर बताना आप लोग कमेंट सेक्शन में। अच्छा लगा हो तो लाइक करना, ठीक है। Bye bye and take care, thank you so much everyone, thank you.